Hello everyone, this is professor M H और आज हम लोग डिस्कस करेंगे NPO का प्रैक्टिकल क्वेश्चन, जिसके अंदर हम लोग बनाना सीखेंगे इनकम एंड Expenditure Account. तो लास्ट कुछ वीडियो में मैंने आपको डिस्कस किया था NPO का बेसिक मीनिंग, क्यों इसे NPO कहा जाता है, why we are not calling it not profit company, why we are calling it nine non profit organisation. फिर उसका बेसिक, अ, हम लोग ने देखा था कि कौन-कौन से इसमें अकाउंट्स आते हैं, रिसिप्ट और payment, income and Expenditure, balance sheet, उसके बारे में डिटेल में हम लोग ने डिस्कस किया था। अब हम लोग ने स्टार्ट किया है कि प्रैक्टिकल क्वेश्चन इस आएगा तो कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे छोटा सा क्वेश्चन कि इनकम एंड Expenditure कैसे बनाना है, फिर हम लोग देखेंगे बैलेंस शीट, और फिर हम लोग देखेंगे पूरा कंबाइंड बड़े-बड़े क्वेश्चंस जो ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं उसको कैसे सॉल्व करना है। तो let's start with income and Expenditure कैसे बनाना है। तो यहाँ पे देखो आपको दिया है एक कि following is the receipt payment account of new new wing club for the year ended 31 March 2020। तो ये आपके पास दिया है रिसिप्ट और पेमेंट, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। देखो लेफ्ट हैंड साइड पे स्क्रीन दिया है, उसके बाद आपका दिया है राइट हैंड साइड पे आपका पेमेंट दिया है, ये रिसिप्ट और ये पेमेंट। फिर इसके बाद कुछ एडजस्टमेंट दिए हैं वो हमें देखने हैं। तो एडजस्टमेंट कौन-कौन से हैं तो एक एक करके देख लेते हैं। आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन दिया है, आउटस्टैंडिंग सैलरी एंड वेजेस दिया है, डेप्रिशिएट स्पोर्ट्स इक्विपमेंट दिया है, कैपिटलाइज 50% ऑफ एंट्रेंस फीस दिया है। ठीक है, हम लोग को क्या बनाना है, इसका इनकम एंड Expenditure बनाना है। यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, but we have to prepare income and Expenditure Account. तो इट इज़ नथिंग बट आपका पी एन एल जैसे बनता है वैसे ही हम लोग ध्यान में रखेंगे, पी एन एल बनाना है ये सब इन्फॉर्मेशन के बेस पे। अब क्या करना है बनाने से पहले, तो आपका पहले एक फॉर्मेट बना लेंगे हम लोग, एकदम सिंपल लॉजिक की तरह से देखेंगे क्या होता है। तो सबसे पहले पार्टी का नाम लिख लेंगे, तो in the books of new wings club. फिर दूसरे में लिखेंगे income and Expenditure for the year ended, फिर पर्टिकुलर अमाउंट अमाउंट करके दो दो कॉलम बना लेंगे अमाउंट का। ये आपका फॉर्मेट बन गया। अब क्या करेंगे, अब आपके पास ये सब इन्फॉर्मेशन दिया है, बराबर है। पहले ये इन्फॉर्मेशन को, ये पूरी जितनी भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी है, ये पूरी इन्फॉर्मेशन, इस पूरी इन्फॉर्मेशन को आपको इस पूरे, अ, फॉर्मेट में लिखना है, ये पूरे फॉर्मेट में लिखना है। आई बात समझ में? लेकिन उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसमें जितने भी एडजस्टमेंट है जितने भी एडजस्टमेंट है उसको हम लोग देखेंगे किसके ऊपर बिलोंग करता है। तो पहला क्या एडजस्टमेंट, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, तो सब्सक्रिप्शन पे टिक कर लेंगे। फिर दिया आउटस्टैंडिंग सैलरी एंड वेजेस, तो सैलरी एंड वेजेस पे टिक कर लेंगे। फिर दिया डेप्रिशिएट स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, तो उसके ऊपर टिक कर लेंगे। फिर एंट्रेंस फीस के बारे में दिया है, तो एंट्रेंस फीस देखो यहाँ पे है। तो ये चार आइटम जो रहेंगे इसको जब आप यहाँ पे पोस्टिंग करोगे, यहाँ पे पोस्टिंग करोगे तो दो दो लाइन बीच में छोड़ देना है, ठीक है। और बाकी को आप डायरेक्टली पोस्ट कर सकते हो, अगर वो आता है, नहीं आता है तो इग्नोर करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट विद, हम लोग करेंगे रिसिप्ट साइड से। ये आपका रिसिप्ट है मतलब इनकम है, तो आपको याद रखना है इनकम एंड Expenditure में ये जो कॉलम है ये Expenditure कॉलम होता है और ये जो कॉलम होता है ये आपका इनकम कॉलम होता है। तो Expenditure मतलब रिसिप्ट जो है ये इनकम है, तो ये जितना भी दिया है इसका इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्लेस करना पड़ेगा। कैसे करते हैं देखते हैं। तो पहला देखो ये बैलेंस ब्रॉट डाउन दिया है, तो आपको मैं बता दूं ये रिसिप्ट और पेमेंट जो है वो कैश बैंक अकाउंट होता है, और जैसे कैश बैंक अकाउंट है उसका ओपनिंग को इग्नोर करना है और क्लोजिंग को इग्नोर करना है। तो ओपनिंग को हम लोग नहीं लेंगे, तो ओपनिंग को हम लोग क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। तो ओपनिंग हम लोग नहीं लिखेंगे। अब देखो सब्सक्रिप्शन आया। अब सबसे इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट जो रहता है वो सब्सक्रिप्शन का ही रहता है। तो आपको क्या करना है, सब्सक्रिप्शन कितना दिया है 2018-19 और 19-20, हम लोग को कौन सा बनाना है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक का बनाना है। तो कहना है से दिस इज 2019-20, बराबर है, यस और नो, है ना। तो ये 2019-20 का बनाना है, लेकिन हमारे पास डेटा क्या 18-19 का भी दिया है, तो घबराना नहीं है। हम लोग को क्या लिखना है, पहले सब्सक्रिप्शन जाके लिख देना है। तो सब्सक्रिप्शन देखो, सबसे पहला मैं लिखूंगा इनकम साइड में सब्सक्रिप्शन, ठीक है। अब ये दो अमाउंट है, इसको कैसे करेंगे, तो सबसे पहला हम लोग का फोकस किस पे होना चाहिए, 2019-20 पे। तो देखो 2019-20 का डेटा दिया है, दिया है कि नहीं दिया है, तो three lakh fifty five thousand, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है, three lakh fifty five thousand. तो ये 19-20 का है, और ये कौन सा है, 18-19 का है, तो ये कितना है, 65,000। दोनों को ऐड करो, क्योंकि ये दोनों साथ में दिए ना, दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये 5 इधर हो जाएगा, तो three lakh sixty, three lakh sixty plus sixty, four lakh twenty. तो फोर लाख ट्वेंटी हम लोग यहाँ पे लिख दिए। क्यों लिखे, क्योंकि ये पूरा का पूरा यहाँ पे दिया है, फोर लाख ट्वेंटी का हिसाब दिया है। तो हम लोग ने बिना कुछ एडजस्टमेंट को समझे, बिना कुछ समझे हम लोग ने फोर लाख ट्वेंटी यहाँ पे लिख दिया है, बराबर है। अभी पहले पोस्टिंग करेंगे, उसके बाद इसके एडजस्टमेंट करेंगे, तो ये कर दिया। दूसरा क्या है, डोनेशन। तो डोनेशन मिलता है तो ये भी आपकी इनकम है, तो ये भी हम लोग लिख देंगे। तो दो लाइन छोड़ेंगे क्योंकि सब्सक्रिप्शन पे एडजस्टमेंट है, दो लाइन छोड़ना है। तो आप क्या लिखेंगे, डोनेशन। डोनेशन लिखा, डोनेशन कितना है अमाउंट, 55,000, तो देखो यहाँ पे 55,000 लिख दिया कि नहीं लिख दिया, ये फिफ्टी फाइव थाउजेंड हम लोग ने लिख दिया। अब क्या करेंगे, नेक्स्ट इज एंट्रेंस फीस। तो मैंने आपको एडजस्टमेंट का एक वीडियो बनाया है इंपॉर्टेंट आइटम का, NPO का। अगर आपको नहीं समझ में आता तो आप वहाँ पे जाके इसका इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। एंट्रेंस फीस अगर दी होगी तो वो आपको बैलेंस शीट में कैपिटल फंड करके आएगा, उसके अंदर क्या करना है, ऐड करना है, उसके अंदर क्या करना है, ऐड करना है। लेकिन अगर एंट्रेंस फीस के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है तो वैसे उसको ट्रीट करना है। तो यहाँ पे देखो क्या दिया है, capitalise 50% of the entrance fees. तो हम लोग पूरा का पूरा 85,000 नहीं लेंगे। यहाँ पे क्या बोला है, 50% of the entrance fees is capitalise. Capitalise मतलब कैपिटल फंड में लिखेंगे, तो 85,000 का 50% लिखेंगे, बाकी 50% किधर जाएगा, आपका इनकम एंड Expenditure में जाएगा। तो इसीलिए देखो यहाँ पे इनकम एंड Expenditure में हम लोग ने लिखा है एंट्रेंस फीस और 50% और 50% निकाल के यहाँ पे बाहर लिख दिया, तो 42,500 आएगा। अगर ये एडजस्टमेंट नहीं होता तो हम लोग ये एंट्रेंस फीस को कहाँ लिखते हैं, बैलेंस शीट में कैपिटल फंड में। आई बात समझ में, यस और नो? तो यहाँ पे जो ये 50% एंट्रेंस फीस है, ये हम लोग सिर्फ यहाँ पे 85,000 दिया है तो उसका 50% आएगा 42,500, वो यहाँ पे लिखेंगे। अगर एडजस्टमेंट नहीं होता तो हम लोग ये पूरा का पूरा एंट्रेंस उठा के किधर लिखते हैं, कैपिटल फंड में लिखते हैं। समझ में आई बात? तो ये दो एडजस्टमेंट इसके ऊपर टिकता, फिर ये दो पे टिकता, ठीक है। तो अपनी income side is over. Adjustment करेंगे, एक एडजस्टमेंट तो हम लोग का हो चुका है। अब आते पेमेंट साइड पे। पेमेंट साइड में देखो कितने हैं, तो खर्चे देख लो कि क्लब से रिलेटेड है कि नहीं। तो सैलरी एंड वेजेस आता है, Office एक्सपेंस भी आता है, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट भी आता है, टेलीफोन चार्जेस भी आता है, इलेक्ट्रिसिटी भी आता है, ट्रैवलिंग भी आता है। क्लोजिंग लेते नहीं है, ओपनिंग लेते नहीं है, तो ये सब आएगा। लेकिन सब आने के लिए ये जो थ्री लाख फोर्टी टू है, ये आपका इक्विपमेंट है। इक्विपमेंट मतलब एसेट्स है, और एसेट आपका इनकम एंड Expenditure में नहीं आएगा। तो इसका मतलब one lakh sixty five, thirty five, twenty eight, thirty two, sixty five, ये पूरा का पूरा आपको क्या करना पड़ेगा, पोस्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो सबसे पहला मैं लिखूंगा सैलरी एंड वेजेस। यहाँ पे एडजस्टमेंट है सैलरी एंड वेजेस पे, देखो टिक मार्क किया है इसलिए इसको इनर में लिखा वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड। फिर दो लाइन छोड़ देना है। नेक्स्ट क्या है, Office एक्सपेंस। तो Office एक्सपेंस थर्टी फाइव थाउजेंड है, तो Office एक्सपेंस मैं लिखूंगा यहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड, आउटर में नो एडजस्टमेंट। फिर देखो टेलीफोन चार्जेस है ट्वेंटी एट थाउजेंड, नो एडजस्टमेंट, तो next is telephone charges twenty eight thousand. फिर नेक्स्ट दिया है इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस थर्टी टू थाउजेंड, कुछ नहीं है इन्फॉर्मेशन, तो इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस आ जाएगा पेमेंट में, Expenditure में थर्टी टू थाउजेंड। नेक्स्ट आपका दिया है ट्रैवलिंग एंड कन्वेयंस, ये भी खर्चा होता है, खर्चा Expenditure है, तो नो एडजस्टमेंट, सीधा आप जाएंगे Expenditure में लिख देंगे 65,000। समझ में आया? और कुछ बचा है? नहीं बचा है। सब पोस्टिंग हो गई, हो गई कि नहीं हो गई? सब पोस्टिंग हम लोग ने कर लिया। अब सिर्फ हम लोग के जो एडजस्टमेंट थे, एक इस पे था, एक इस पे था, एक इस पे था और एक इस पे था, ये एडजस्टमेंट कर लेंगे। तो आपको पोस्टिंग समझ में आई? ये जो रिसिप्ट साइड है ये इनकम साइड जाएगा, ये जो पेमेंट साइड है वो Expenditure साइड जाएगा। और याद रखना ओपनिंग नहीं आता है और क्लोजिंग नहीं आता है, ठीक है। अब एडजस्टमेंट करेंगे तो सबसे पहले हम लोग एडजस्टमेंट करते हैं सब्सक्रिप्शन का। तो सब्सक्रिप्शन में हम लोग ने ये दोनों अमाउंट लिया था, लेकिन हम लोग बना कौन सा रहा है? 2019-20 का बना रहे हैं, है कि नहीं? 2019-20 का बना रहे कि नहीं बना रहे? तो 2019-20 का कितना है? 355। तो ये 18-19 क्या है? ये 18-19 तो 2019-20 को बिलोंग ही नहीं करता है, तो गलत ऐड हो गया ना, तो उसको लेस करेंगे। तो इसलिए देखो 2019 का हम लोग लेस करेंगे 65,000, ठीक है। इसको मैं और अच्छे से कर देता हूँ, 18-19। अब समझ में आया? तो ये 18-19 हमारे ये साल का नहीं है, इसलिए हम लोग ने ये 42 में से माइनस कर दिया। अब आप बोलेंगे सर पहले ही ऐड करके नहीं लिखेंगे तो चलेगा क्या? चल जाएगा, लेकिन हम लोग को क्या है थोड़ा एक्सप्रेस करना रहता है कि ये सब्सक्रिप्शन कौन सा ये साल को बिलोंग करता है, कौन सा नेक्स्ट ईयर को बिलोंग करता है और कौन सा प्रीवियस ईयर को बिलोंग करता था। इसलिए हम लोग ने इसको टोटल किया, जिसका आया फोर लाख ट्वेंटी, उसमें से ये वाला हमारा 18-19 का है और हम लोग सिर्फ कर रहे हैं थर्टी फर्स्ट मार्च तक का, तो ये माइनस कर दिया। आई बात समझ में? तो बाकी 355 ही बचा उसके अंदर। दूसरा एडजस्टमेंट क्या है, यहाँ पे देखा दिया है outstanding subscription for the year ended 55,000। तो ये, ये साल का ही है ना, थर्टी फर्स्ट मार्च बोलेंगे तो यही साल का है, नाइनटीन ट्वेंटी का, तो ये आउटस्टैंडिंग है। आउटस्टैंडिंग का क्या इफेक्ट आता है? ऐड टू एक्सपेंसेस, इसलिए देखो इसको ऐड किया है, ऐड टू एक्सपेंसेस 2019-20 आप यहाँ पे लिख सकते हैं, और 2019-20 का आपने यहाँ पे ऐड करना है। ऐड लेस करेंगे, जो भी अमाउंट आएगा उसको बाहर लिख दो। समझ में आया? तो इस तरीके का सब्सक्रिप्शन होता है। सब्सक्रिप्शन के ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बना के रखा है, आप अगर वहाँ पे जाके देखेंगे तो आपको इसका पूरा लॉजिक समझ में आ जाएगा, ठीक है। और ये मैं इसका लिंक भी आपको इस डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस लिंक पे जाके इसको देख सकते हो। ओके, तो तब first adjustment is over. Fourth adjustment भी हो चुका था क्योंकि एंट्रेंस फीस हम लोग ने देख दिया था। अब हम लोग देखेंगे next is entrance fees is done. अब देखेंगे salary and wages. Salary and wages sports equipment. तो सैलरी एंड वेजेस 1,65,000 है। एडजस्टमेंट क्या बोलता है, 40,000 फॉर द ईयर एंडेड। आउटस्टैंडिंग है तो आउटस्टैंडिंग का अभी इफेक्ट पास किए कि नहीं? आउटस्टैंडिंग मतलब ऐड करना है, तो सैलरी एंड वेजेस के नीचे जाने का ऐड ऑफ आउटस्टैंडिंग, uh, सैलरी थर्टी फर्स्ट मार्च का, और यहाँ पे हम लोग ऐड करेंगे कितना है, 40,000। तो 40,000 ऐड करो, बाहर आउटर में लिख दो 2,05,000।
अब आप लोग बोलेंगे सर सेकंड इफेक्ट नहीं आता। सेकंड इफेक्ट आएगा बच्चा, लेकिन ये बैलेंस शीट नहीं बना रहे ना हम लोग, इसलिए सेकंड इफेक्ट नहीं आएगा। अदरवाइज हर एडजस्टमेंट का कितना इफेक्ट होता है? दो इफेक्ट होता है। तो यहाँ पे कोई, अ, बैलेंस शीट नहीं दी है, इसलिए हम लोग एक इफेक्ट मार के छोड़ देंगे। तो ये वाला एडजस्टमेंट भी हो गया था। अब लास्ट एडजस्टमेंट बताए डेप्रिसिएशन, जो बहुत सिंपल है, 25% फॉर द ईयर एंडेड। आपको पता है डेप्रिसिएशन का क्या इफेक्ट आता है। तो डेप्रिसिएशन जो होता है वो लेस होता है किसमें से? स्पोर्ट्स इक्विपमेंट। तो देखो 3,42,000 हम लोग ने कहीं पे भी मेंशन नहीं किया है, बराबर है। तो 3,42,000 इधर नहीं आएगा, इनकम एंड Expenditure में 3,42,000 नहीं आएगा, वो बैलेंस शीट में आएगा। तो बैलेंस शीट तो बना नहीं रहे, लेकिन हम लोग कर सकते हैं ना, बैलेंस शीट नहीं बना रहे, लेकिन हम लोग यहाँ पे लिखेंगे 3,42,000 और उसके ऊपर डेप्रिसिएशन कितना है 25%, तो निकालेंगे इंटू एटी, एटी फाइव फाइव हंड्रेड। तो डेप्रिसिएशन हम लोग को लिखना पड़ेगा। तो इनकम एंड Expenditure में डेप्रिसिएशन जाके लिख देंगे 3,42,000 का 25% और अमाउंट आएगा 85,500। यही अमाउंट आपको बैलेंस शीट में जाके माइनस करना है, लेकिन बैलेंस शीट बना ही नहीं है तो उसको छोड़ देना है, एक इफेक्ट पास करो, दैट इज डन। तो ये आपका पूरा क्वेश्चन हो चुका है, देख लो। तो सब एडजस्टमेंट भी कर लिए, सब पोस्टिंग भी कर ली, इन ओपनिंग और क्लोजिंग नहीं लेने का, बराबर है। कोई एसेट है तो एसेट नहीं लेने का, और आपको एंट्रेंस फीस नहीं लेना है अगर एडजस्टमेंट नहीं है तो। एडजस्टमेंट बोला है तो उसको उस हिसाब से ट्रीटमेंट देना पड़ेगा। तो ये पूरा हो गया। अब हम लोग इसको करेंगे टैली। टैली करने के लिए क्या करने का, कौन सा साइड बड़ा है वो देख लो। तो पहले इस साइड का टोटल देख लो तो फोर लाख फिफ्टी आता है, ये साइड का टोटल देखेंगे तो five lakh seven thousand five hundred. तो ये वाला हम लोग दोनों साइड लिखेंगे तो five lakh seven thousand five hundred, यहाँ पे भी आएगा five lakh seven thousand five hundred. अब इसके अंदर से ये सब अमाउंट माइनस कर दो, तो यहाँ पे तो एक्सेल है तो यहाँ पे टोटल आ जाता है, देखो आ गया four lakh fifty five hundred. तो जब माइनस करेंगे तो कुछ आएगा अमाउंट 57, that is nothing but excess of income over expenditure, that is net profit. तो इसका न्यू विंग क्लब का जो NPO, अ, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, जिसका इनकम के ऊपर एक्सपेंडिचर हटा के कितना इनकम बच रहा है, 57,000 बच रहा है। बस ये आपका इनकम एंड Expenditure Account था। आई होप आपको समझ में आया ये। किसी को कुछ डाउट है? अगर कुछ डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करना, तो उस बेसिस पे हम लोग अपना लेक्चर फ्रेम करेंगे और आपका डाउट क्लियर करेंगे। By the time you just go through it, all the videos it is given in the description box, और कुछ भी डाउट रहेगा तो कमेंट करो। And please like and subscribe for more videos. Thank you.